सो, दोस्तों आज मैं आपको Interview Experiance शेयर करने वाला हूँ जो कि clinical research company का इंटरव्यू है। एंड जो पोजीशन है वो है statistical programmer. And clinical research वो कंपनीज होती हैं जो कि ड्रग डेवलपमेंट करती हैं, यानी जो कोई भी बीमारी होती है तो उसकी दवा की जो खोज होती है ये कंपनीज करती हैं। एग्जांपल दूँ तो आपने ये कोविड के लिए फ़ाइज़र का वैक्सीन लिया है, राइट? तो फ़ाइज़र भी एक clinical research company है। तो ऐसी एक कंपनी में मैंने इंटरव्यू दिया एंड uh, जब ये इंटरव्यू होने वाला था दोस्तों तब मैं हैदराबाद में था। ऑलरेडी एक छोटी कंपनी में मैं काम कर रहा था, वो भी एक clinical research फर्म ही थी। वन मंथ हुए थे मुझे वहाँ ज्वाइन किए हुए। वहाँ उस कंपनी में मुझे ये प्रॉब्लम हो रही थी कि वहाँ पे नाइट शिफ्ट था एंड नाइट शिफ्ट के साथ वहाँ पे जो जो काम होता था वो थोड़ा अनएथिकल वे से होता था। ओके, मैं लास्ट में शेयर करूँगा वीडियो के कि अनएथिकल क्या था। तो जब मुझे इस इंटरव्यू के कॉल इस इंटरव्यू के लिए कॉल आया, उन्होंने एक डेट बताई इंटरव्यू के लिए, मैंने ओके किया। फिर क्या हुआ कि जैसे मैंने बताया मेरा नाइट शिफ्ट होता था, तो नाइट शिफ्ट की वजह से मैं दिन में सोता था। तो जस्ट इंटरव्यू से एक घंटे पहले मैंने थोड़ा सा रिवीजन किया और इंटरव्यू दिया। तो जो फर्स्ट राउंड था, मोस्ट प्रॉब्ली मुझे लगा कि ऐसा कुछ टेलीफोनिक या ऐसा कुछ होगा, बट इस राउंड में मतलब वीडियो कॉल था। वीडियो कॉल तो सीनियर थे और मैनेजर थे इस राउंड में। और इस राउंड में दोस्तों मुझे दिक्कत ये हुई थी कि इत्तेफाक से इंटरनेट जो है वो ठीक से नहीं चल रहा था। मैं पीजी में था और आपको पता है पीजी का इंटरनेट कैसा होता है, तो वीडियो नहीं आ रही थी, ठीक है। फिर मैंने मेरे पीजी के इंटरनेट से फ़ोन के इंटरनेट पे स्विच स्विच किया, फिर पीजी पे किया, फिर फाइनली फ़ोन पे स्विच किया। तो उसमें क्या हुआ कि जो सीनियर थे, जो इंटरव्यू ले रहे थे, सीनियर और मैनेजर, तो सीनियर ने मोस्ट प्रॉब्ली बोला कि आ, ऐसा हो तो हम इंटरव्यू आपका बाद में वापस अरेंज करते हैं। बट उतने में ही आ, बीच में मैनेजर ने आके कहा कि एक काम करते हैं शुभम, कंटिन्यू करते हैं, अगर बीच में मतलब आपका वीडियो ठीक नहीं हुआ, मतलब मेरा वीडियो नहीं दिख रहा था, लैग कर रहा था, ठीक नहीं हुआ तो फिर हम रीअरेंज करेंगे। बट इत्तेफाक से वीडियो एंड ऑडियो दोनों ऑल स्टेबल हो गए, क्लियर दिखने लगा उन्हें। एंड uh, तो इंटरव्यू स्टार्ट हुआ, उन्होंने कुछ क्वेश्चंस पूछे। पहले जो सीनियर थे उन्होंने क्वेश्चन पूछे, फिर उसके बाद मैनेजर ने कुछ क्वेश्चन पूछे, मुझे कुछ क्वेश्चंस आए और कुछ क्वेश्चन के आंसर्स नहीं आए। तो फिर ऐसा होने के बाद इंटरव्यू ख़त्म हो गया एंड uh, कुछ दिन बाद वापस मुझे कॉल आया कि आपका सेकंड राउंड के लिए आपका शॉर्टलिस्ट हुआ है। तो वापस उन्होंने मुझे एक डेट दी और ये डेट उन्होंने ही डिसाइड की थी और मुझे वो डेट दी और मैं एग्री हो गया उस डेट के लिए। और उस पर्टिकुलर डेट को अगेन इंटरव्यू हुआ। अगेन मैं उस टाइम पे सो रहा था, जस्ट आधे घंटे पहले उठा। तो पहले इंटरव्यू में मैंने कुछ मिस्टेक्स की थी दोस्तों। तो मैंने वो जो मिस्टेक थी ना, मेरे दिमाग में पता नहीं क्या हुआ कि मैंने सोचा कि चलो जो फर्स्ट इंटरव्यू में मुझे जो नहीं आया था ना उसका एक बार क्विकली रिवीजन कर लेते हैं। और नेक्स्ट इंटरव्यू में इत्तेफाक से कि जो फर्स्ट राउंड में मुझे नहीं आया था वापस पूछा गया और मैंने वो आंसर किया। फिर कुछ क्वेश्चंस और पूछे गए, वो भी मैंने आंसर किया। एंड सेकेंड राउंड में जो थे मैनेजर थे और डायरेक्टर थे। फर्स्ट राउंड में सीनियर और मैनेजर थे। तो यहाँ पे मुझे कुछ और क्वेश्चंस पूछे गए एंड uh, कुछ के आंसर मैं कर पाया, कुछ के आंसर अगेन मैं नहीं कर पाया। उसके बाद uh, मुझसे ये पूछा गया कि आप किस कंपनी में अभी काम करते हो एंड uh, फिर ये भी पूछा गया कि अभी आपने ज्वाइन किया, आप छोड़ना क्यों चाहते हो। तो मैंने रीज़न बताया because वो कंपनी में सैलरी का कुछ इशू था एंड प्लस नाइट शिफ्ट थी, तो वो मैंने बताया। तो उस चीज़ से तो एग्री हो गए क्योंकि मुझे उस कंपनी में ज्वाइन किए हुए हैदराबाद में अराउंड वन मंथ समथिंग ही हुए थे I can say. तो फिर ये सब होने के बाद फाइनली मेरा सेकेंड राउंड भी हो गया एंड राउंड होने के बाद तुरंत मैं वापस हो गया because दिन में जैसे मैंने बताया मेरे सोने का समय होता था और नाइट को मेरा वहाँ वर्क होता था। तो मेरा जो वहाँ पे हैदराबाद में ऑफिस था वो बहुत पास में था, जिस पीजी में रहता था ना उसके जस्ट रोड के अपोजिट ऑफिस था। तो इतना होने के बाद मुझे वापस कॉल आया कुछ दिन बाद। तो ये सब विद इन सेवन सेवन डेज़ के इंटरवल में ये चीज़ें चल रही थी। तो जब मुझे वापस कॉल आया, मुझे बोला गया कि आप थर्ड राउंड के लिए सेलेक्ट हो गए हो एंड वो एच आर राउंड था। तो एच आर राउंड में मुझे कुछ क्वेश्चन पूछे गए एंड उसमें से एक डिफ़िकल्ट क्वेश्चन था कि आ, मतलब मैं मैकेनिकल बैकग्राउंड से होता हूँ आता हूँ। मेरा एजुकेशन जो बैकग्राउंड है वो मैकेनिकल इंजीनियर है बीई का। तो उन्होंने क्वेश्चन पूछा कि आप मैकेनिकल से इसमें क्यों स्विच करना चाहते हो। एंड दूसरा जो क्वेश्चन था कि जैसे मेरी इंग्लिश उस टाइम पे वीक थी दोस्तों, आ, अभी भी है, अभी भी मैं परफेक्ट नहीं हूँ, बट इतना आ जाता है कि मैं सामने वाले को बता पाऊँ मैं क्या कहना चाहता हूँ और सामने वाले की चीज़ समझ पाऊँ। तो मैंने उनको बट ऑब्वियस बोला कि मैं गुजरात में रहता था और वहाँ पे मोस्ट प्रॉब्ली गुजराती या हिंदी बोली जाती है and even though in schools में भी मैं इंग्लिश मीडियम में था बट हिंदी ही और गुजराती ही प्रेफर की जाती थी। उस वजह से मुझे वहाँ पे इतना एक्सपोज़र नहीं मिला इंग्लिश बोलने का और सीखने का। बट जब मैं बेंगलुरु में रहा तो थोड़ा बहुत मैंने सीखा और जब ये हैदराबाद में तो थोड़ा भी सीख रहा हूँ, मतलब बोलते बोलते। यही चीज़ मैंने उन्हें इंग्लिश में बोली। एक्चुअली सारे राउंड इंटरव्यू में इंग्लिश में हुए थे और मैंने बोला कि ये मैं टाइम के साथ मेरा इम्प्रूव हो जाएगा, this is not a big issue, मतलब ये कोई बड़ी बात नहीं है, ये मैं टाइम के साथ इम्प्रूव कर लूँगा। तो उन्होंने इस चीज़ पर एग्री किया। दूसरा क्वेश्चन ये था कि आप मैकेनिकल से आईटी में मतलब स्विच क्यों होना चाह रहे हो। तो मैंने बताया कि पहले से ही मुझे कंप्यूटर्स में इंटरेस्ट था एंड uh, फिर uh, मैंने मैकेनिकल में भी एक्चुअली डिज़ाइन पे काम किया था कुछ मंथ्स। तो मैंने उन्हें वो भी बताया कि मैंने being a mechanical engineer I choose to work as a design engineer because I love to work with computers. So ये सब बोलने के बाद uh, वो डन हुआ।
फिर अगेन कुछ क्वेश्चंस उन्होंने और और पूछा कि मतलब कि आप कितना स्टेबिलिटी दे सकते हो इस कंपनी को, ये सब बातें। Because कोई भी कंपनी चाहेगी कि कोई भी एम्प्लॉय जो उनको ज्वाइन करे वो एटलीस्ट स्टेबिलिटी दे। Because तभी कंपनी को फ़ायदा होता है और तभी उस एम्प्लॉय को भी फ़ायदा होता है। तुरंत जंप करने से कंपनी आपकी लर्निंग पूरी नहीं रहती है और कंपनी को भी कहीं ना कहीं जो आपको ट्रेन करती है, आपको सिखाती है, उसका थोड़ा सा लॉस होता है, इनडायरेक्टली या डायरेक्टली कह लो। तो फिर ये होने के बाद मे बी अराउंड मुझे तीन वीक हो गए थे सब होते होते। और मैं कभी भी ऐसा नहीं सोच रहा था कि फ़र्स्ट राउंड होने के बाद मेरा सेकंड राउंड कब होगा, सेकंड राउंड होने के बाद मैं ये नहीं सोच रहा था मेरा थर्ड राउंड कब होगा। जस्ट मुझे कॉल आता था और मैं रेडी हो जाता इंटरव्यू के लिए। और इंटरव्यू के लिए भी मैं आधे घंटे पहले जस्ट सो रहा होता होता दिन में, आधे घंटे पहले उठ के मैं रेडी होके थोड़ा बहुत प्रिपरेशन कर लेता था। मैं इतना टेंशन नहीं ले रहा था कि मतलब क्या होगा क्या होगा। थोड़ा बहुत रहता है, क्यूरियोसिटी रहती है, आपको अच्छी कंपनी अच्छी सैलरी मिलती है तो बट ऑब्वियस है क्यूरियोसिटी रहेगी, बट इतना नहीं था जितना मुझे स्टार्टिंग में होता था। और ये मेरा सेवेंथ या एट्थ इंटरव्यू था, ठीक है। तो फिर फाइनली उन्होंने मतलब मुझे बोला कि आपका एचआर राउंड भी क्लियर हो गया है, आपको कुछ डॉक्यूमेंटेशन वो करने हैं। एंड उन्होंने मुझे एक डॉक्यूमेंटेशन शेयर किया जिसमें मुझे साइन करना था वर्चुअली। और उस दिन संडे था, संडे को मुझे एचआर ने कॉल किया और कंफर्म किया। मैं काफ़ी खुश हो गया because Sunday को उन्होंने कंफर्म किया और संडे को मोस्ट प्रोबेबली ऐसा होता है कि Saturday Sunday IT companies work नहीं करती, तो मैं खुश हो गया संडे को। एंड uh, और दोस्तों मुझे लगा था कि मतलब पहला राउंड मोस्ट प्रोबेबली क्या होता है पता है, स्क्रीनिंग राउंड होता है। स्क्रीनिंग राउंड यानी आपसे बेसिक कुछ क्वेश्चन पूछते हैं, तो या तो टेलीफोनिक हो सकता है या तो कैसे भी हो सकता है। बट मेरा पहला राउंड he I think कुछ टेक्निकल जैसा ही था। उन्होंने मुझसे वीडियो कॉल पे क्वेश्चंस पूछे। और दूसरा राउंड भी टेक्निकल था, लेकिन दूसरा राउंड थोड़ा डीप था, थोड़ा सा लॉजिक पे काफ़ी फोकस किया गया था। और फिर तीसरा राउंड एचआर था। यानी ये तो मान के चलो कि आप IT के किसी भी जॉब के इंटरव्यू दे रहे हो ना software पे, और मैं जिस software पे इंटरव्यू दे रहा था वो था S S A S S statistical analytics system, and जो पोजीशन थी statistical programmer. Statistical programmer बोले जाए तो क्लिनिकल इंडस्ट्री में you can say ये वन ऑफ द वो पोजीशन है जिस पे आपको अच्छा पे मिलता है। And work life balance IT का ऑलमोस्ट सेम रहता है। कभी कभार जब डिलीवरेबल्स होते हैं, सबमिशंस होते हैं, तब प्रेशर होता है, फिर वापस प्रेशर रिलीज हो जाता है और वो तो फ्लक्चुएशन चलता रहता है। तो ये सब होने के बाद इतनी पे ही बात नहीं ख़त्म हुई, because जो मैं छोटी कंपनी में था वहाँ पे भी मेरा बॉन्ड था, उन्होंने मेरा डॉक्यूमेंट भी लेके रखे थे। तो कुछ इशू हुए मुझे वहाँ से रिलीज़ होने में।
बट मैं मन बना चुका था कि मैं ये कंपनी ज्वाइन करूँगा। बिकॉज़ अच्छी कंपनी थी अच्छा कुछ सीखने भी मिलता। और मैंने जैसा कि बताया, पहले कंपनी में नाइट शिफ्ट था, प्लस जो वर्क था वो अनएथिकल वे से कराते थे, ठीक है? वो भी एक रीज़न था छोड़ने का। फिर थोड़ा बहुत दिक्कत हुआ, स्ट्रगल हुआ, फिर मैं उस कंपनी से रिलीज़ मैंने कर लिया खुद को और मैं बैक टू बड़ौदा आ गया, गुजरात। बिकॉज़ ये जो करंट कंपनी थी वो बेंगलुरु में थी और उन्होंने मुझे वर्क फ्रॉम होम दिया था। तो डॉक्यूमेंट सबमिशन सब कुछ, वेरिफिकेशन सब कुछ ऑनलाइन हुआ, मैं कंपनी में गया ही नहीं। ऑन इंटरव्यू भी ऑनलाइन हुआ, काफ़ी स्मूथ प्रोसेस था, काफ़ी अच्छा ऑनबोर्डिंग किया उन्होंने। एंड उसके बाद बड़ौदा आ गया और वर्क फ्रॉम होम चलता रहा। तो दोस्तों इस इंटरव्यू के एक्सपीरियंस से एक चीज़ बताता हूँ। ये मैंने वो इंटरव्यू शेयर किया जो मैंने क्रैक किया अच्छे से, ठीक है, एक एमएनसी का इंटरव्यू जो स्मूथली क्रैक किया। तो मुझे इससे सीखने क्या मिला पता है? ऐसे मैंने छः या सात इंटरव्यू दिए जो कि छोटी कंपनीज भी थी और थोड़ी बड़ी कंपनीज भी थी। तो दोस्तों एक चीज़ होती है कि जैसे जैसे आप इंटरव्यू देते जाते हो ना, आप एक्चुअली उस चीज़ में थोड़ा मैच्योर होते जाते हो, सिर्फ नॉलेज में ही नहीं, अंडरस्टैंडिंग में भी, ठीक है। और जैसे जैसे आप इंटरव्यू देते जाते हो ना, आपका जो फियर होता है ना इंटरव्यू को दे, देने के लिए या कैसे बात करेंगे, क्या कम्युनिकेट करेंगे, वो चला जाता है। एंड कुछ टाइम बाद ऐसा होता है कि आप एकदम काम हो जाते हो, ठीक है, कि देखा जाएगा रिजल्ट, आप सिर्फ इंटरव्यू पे फोकस करते हो। तो मैं सिर्फ इंटरव्यू दे रहा था, मैं ये नहीं सोच रहा था कि क्या होगा क्या नहीं, मैं इंटरव्यू दिए जा रहा था। एंड uh, कब मेरा सिलेक्शन हो गया दोस्तों मुझे पता ही नहीं चला कि कब सिलेक्शन हो गया। इससे पहले मैं बहुत एक्साइटेड रहता था कि कब अच्छी कंपनी में सिलेक्शन हो या ऐसा कुछ, बट उस वक्त कुछ होता ही नहीं था, ठीक है। और ये इंटरव्यू पहला इंटरव्यू था जो मैंने सिर्फ ऐसे ही दिया, नॉर्मली दिया और सिलेक्शन हो गया। तो ऐसी बात नहीं कि ये जो इंटरव्यू था बहुत ईजी था या सब कुछ स्मूथ था। इंटरव्यू हम इंटरव्यू क्या होता है, कॉम्बिनेशन होता है चीज़ों का। इंटरव्यू सिर्फ टेक्निकल चीज़ें नहीं होती, इंटरव्यू में बहुत सारी चीज़ें देखी जाती है, जैसे कि मैंने काफ़ी बार बताया, आपका communication, how you are speaking, okay, how a person you are, your behaviour, और टेक्निकल तो देखी जाती ही है, बट ऑब्वियस है। बट आप जितना स्मूथली इंटरव्यू दोगे ना, जितना स्मूथली, उतना आपका इंटरव्यू अच्छा होगा और उतना अच्छा इम्पैक्ट पड़ेगा सामने वाले पे। देखो दोस्तों एक बात हमेशा याद रखना, इंटरव्यू बहुत लोग देते हैं, ठीक है, शायद कोई टेक्निकल में बहुत ज़्यादा स्ट्रांग हो सकता है, कोई बहुत ज़्यादा वीक हो सकता है, बट टेक्निकल का एक लिमिट होता है, क्योंकि आप एज अ fresher जा रहे हो, आपसे ये उम्मीद नहीं की जाती कि आप मतलब सीधा वो फराटेदार आप नॉलेज रखो, बट इतनी इतनी उम्मीद रखी जाती है कि आपने जो सीखा है उसका आपको एटलीस्ट सेवेंटी परसेंट सिक्सटी परसेंट आए। फिर उसके बाद आपका कम्युनिकेशन और आपका बिहेवियर, ठीक है। तो इंटरव्यू हमेशा स्मूथली देना है, एकदम हंसते हंसते देना है।
और इस तरह से कम्युनिकेट करना है जैसे कि आप उन्हें जानते हो, वो आपके फ्रेंड हो, घबराने की ज़रूरत नहीं है। वो ज़्यादा से ज़्यादा आपका इंटरव्यू लेंगे, इंटरव्यू ख़राब भी गया तो आपको कुछ नहीं बोलेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा फीडबैक देंगे। और दोस्तों एक बोनस पॉइंट बोलूँ तो किसी भी इंटरव्यू में आदत डालो फीडबैक लेने की। इंटरव्यू ख़त्म होने के बाद ऐसी आदत डालो कि आप उनसे पूछो कि like can you rate like can I know what are the things I should work upon, क्या कुछ चीज़ें आप बता सकते हैं जिन पे मुझे काम करना चाहिए, इम्प्रूव करना चाहिए। तो ऐसा आप दो तीन इंटरव्यू में फीडबैक लोगे ना तो अपने आप इंटरव्यूज़ इंप्रूव हो जाएंगे। एंड दोस्तों कभी कभार ऐसा होता है, मैंने बहुत बार नोटिस किया इंटरव्यूज़ नहीं मिलते, इवन मेरे फेज़ में भी ऐसा टाइम आया इंटरव्यूज़ नहीं मिल रहे थे, हो ही नहीं रहे थे, ऐसा लग रहा था। तो बट इंडस्ट्री का एक पीरियड होता है, हायरिंग हॉल्ट, हायरिंग हॉल्ट। कभी हायरिंग चलती है फिर अचानक से हॉल्ट आता है, बिकॉज वो हायरिंग होती है उसके बाद वो कंटिन्यूस हायरिंग नहीं करते रहते, हॉल्ट करते हैं फिर हायरिंग करते हैं। तो ऐसे घबराना नहीं है, प्रैक्टिस करते रहनी है। और फिर जैसे ही इंटरव्यूज़ मिलेंगे तो दोस्तों मैंने अराउंड सिक्स सेवन इंटरव्यूज़ दिए तब जाके मतलब मेरा एक अच्छी कंपनी में सिलेक्शन हुआ। तो सेम एक्सपीरियंस आपके लिए भी हो सकता है, किसी का एक इंटरव्यू में हो सकता है, किसी के दो, डजेंट मैटर, किसी से कंपेयर नहीं करना है, बस अपना बेस्ट देते जाना है। एंड दोस्तों एक चीज़ बताऊं कि आप अपने करंट जॉब को छोड़े ना, अगर कोई जॉब आप कर रहे हैं उसके साथ आप ये प्रोसेस करें। बहुत बार मैंने नोटिस किया कि आप इस जॉब के भरोसे बैठे हो और इसमें जितना टाइम मिल रहा है ना आप डीमोटिवेट होते जाते हो, ठीक है, मतलब जितना टाइम गुजरता जाता है आप डीमोटिवेट हो जाते हो। देखो ये जॉब जो आप जिसके आप प्रिपरेशन कर रहे हो ना, कुछ है कोई भी जॉब हो, वो जॉब तो मिलनी ही है, वो जॉब कहीं जानी नहीं है, बट जो टाइम जाते जाते आप डीमोटिवेट होते जाते हो, ठीक है। तो डीमोटिवेट ना हो, अगर आप खाली भी हो और आपको लगता है कि क्या किया जाए, ज़्यादा टाइम जा रहा है, तो आप कोई जॉब पार्ट टाइम कुछ या कुछ ना कुछ तो करें, खाली मत बैठें, बिकॉज खाली दिमाग शैतान का घर। दोस्तों आप किसी भी चीज़ की तैयारी कर रहे हो, किसी भी software की, किसी भी एग्ज़ाम की, सिलेक्शन तो आप सभी का होना है, ठीक है। सिर्फ उसी को दिक्कत होती है जो बीच में जर्नी छोड़ देते हैं, ठीक है। मंजिल सभी को मिलनी है, जो रास्ते में रुक जाता है सिर्फ उसी को मंजिल नहीं मिलती या वो मंजिल तक नहीं पहुंच पाता। और सबसे इंटरेस्टिंग बात है कि मतलब जो जॉब लेने का जो सफ़र है, जो जर्नी है, उसमें सबसे ज़्यादा आपको जर्नी के बीच में सीखने मिलता है। तो इसलिए मैं कहता हूँ कि जर्नी में बहुत चीज़ें सीखने को, उनको सीखो, मंजिल मिल जाएगी। और सीखना इसलिए है कि उस जर्नी के दौरान, उस सफ़र के दौरान जो भी गलतियाँ आप कर रहे हो वो मेक श्योर करो आप आगे ना करो। तो आप कोई भी इंटरव्यू देते हो तो वो सफ़र का एक हिस्सा है, ठीक है। तो उसमें कुछ गलतियाँ होती हैं तो आप मेक श्योर करो अगले इंटरव्यू में वो गलतियाँ ना हो, ठीक है। एंड हर इंटरव्यू पिछले इंटरव्यू से बेटर बनाने की कोशिश करो, हर बार अपना नॉलेज बेटर करने की कोशिश करो, हर मंथ जैसे वक्त बीतता जा रहा है अपने नॉलेज को इम्प्रूव करते जाओ। नॉलेज आपका कम नहीं होना चाहिए उस software पे, ठीक है। ऐसा करने से दोस्तों मेरा ऐसा मानना है, चाहे वो कोई भी जॉब हो, चाहे वो IT job हो, कोई भी जॉब हो, you can easily crack it. सिर्फ टाइम की बात होती है और आपका पेशेंस लेवल थोड़ा होना चाहिए। और सबसे बड़ी बात, मोटिवेटेड रहना है पूरी जर्नी के थ्रू। ये एक जॉब है और जितनी भी जॉब्स होती है उस दुनिया में वो आपकी और हमारे लिए ही हैं, ठीक है। उन जॉब्स को कोई जानवर नहीं करने वाले, सारे के सारे इंसान ही करेंगे। बस थोड़ी सी दिक्कत होती है और दिक्कत वही होती है कि पहली बार चीज़ें कर रहे हो तो बस वही थोड़ी सी दिक्कत होगी और कुछ नहीं। जैसे जैसे करते जाओगे सब चीज़ें आपको अपने आप पता चल जाएंगी और इंटरव्यू क्रैक भी हो जाएगा और finally you will be working. So अभी जो जर्नी है उसके मज़े लो एंड तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।